नमस्कार बच्चे, आज हम कक्षा चार में हिंदी जिसमें पाठ पाँच और छः के बारे में अभ्यास करेंगे। पाठ पाँच का नाम है मेरा मित्र और छः का नाम है साग और सब्जी। आप अपनी हिंदी की स्वाध्याय पोथी खोलकर बैठिए, जैसे मैं पढ़ाती हूँ वैसे आप देखिए और समझिए। पाठ पाँच, मेरा मित्र। मेरा मित्र, उसका गुजराती अर्थ होता है મારો દોસ્તાર, दोस्त। पढ़ा शब्दार्थ, पढ़ाई ભણતર, हर साल दर वर्षे, सिर्फ फक्त। अब हम रीडिंग करेंगे। गोपाल मेरा अच्छा मित्र है, तो गोपाल મારો સારો મિત્ર છે। वह एक चतुर लड़का है, તો ગોપાલ એક હોશિયાર છોકરો છે। पढ़ाई में उसे हर साल इनाम मिलता है, તો ગોપાલને હર સાલ એટલે કે દર વર્ષે તેને ભણવામાં ઇનામ મળે છે. ગોપાલ હમારી ક્રિકેટ ટીમ કા કપ્તાન હૈ, તો ગોપાલ જે હમારી ટીમ છે એટલે કે અમારી ટીમ છે ક્રિકેટની, તેનો એક કેપ્ટન છે. कैच लेने में गोपाल कुशल है કુશલ હૈ, તો કેચ પકડવામાં ગોપાલ બહુ કુશલ હૈ એટલે કે કેચ સારો પકડે છે. હમ એક દૂસરે કો બહુત ચાહતે હૈ, તો મેં અમે એકબીજાને બહુ પ્યાર કરીએ છીએ. स्वाध्याय, कोष्ठक से सही विकल्प चुनकर खाली जगह भरिए। तो खाली जगह दिया है उसमें आपको बॉक्स में उसमें आपको ढूंढ के आंसर लिखना है। एक, गोपाल मेरा अच्छा खाली जगह है, तो क्या आएगा? गोपाल मेरा अच्छा मित्र है, तो मित्र के नीचे अंडरलाइन करो और मित्र आंसर लिखिए। दो, खाली जगह में उसे हर साल इनाम मिलते हैं, तो बॉक्स में दिया है पढ़ाई और खेल, तो क्या आंसर आएगा? पढ़ाई। प्रश्न दो, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लिखिए। अब प्रश्न दिए हैं, हमको जवाब लिखना है, उत्तर लिखना है। गोपाल कैसा लड़का है? तो गोपाल एक चतुर लड़का है। दो, क्रिकेट टीम का कप्तान कौन है? तो क्रिकेट टीम का कप्तान गोपाल है। किस ત્રણ, किस में गोपाल कुशल है? तो कैच लेने में गोपाल बहुत कुशल है। प्रश्न तीन, गुजराती शब्द के आगे उसका हिंदी शब्द कोष्टक में चुनकर लिखिए। अभी ये कोष्टक दिया है, उसमें आपको हिंदी का नाम दिया है। अब आपको गुजराती में है तो उसका हिंदी लिखना है। तो एक ભણતર, तो उसमें से देखें तो ભણતર को हिंदी में क्या बोलते हैं? पढ़ाई। फिर है ફક્ત, तो ફક્ત को सिर्फ, સારો तो સારો को अच्छा, और वर्ष, वर्ष को साल बोलते हैं। अब हम पाठ छः साग और सब्जी के बारे में पढ़ेंगे।
नीचे सब्जियों के चित्र देखिए और उनके हिंदी और गुजराती के नाम पढ़िए। अब आपको सब्जी के पिक्चर दिए हैं तो उसको हिंदी और गुजराती आपको पहचानना है। तो पहला पिक्चर है मूली, तो मूली को गुजराती में क्या बोलते हैं? मूळो। फिर दूसरा पिक्चर है गाजर, तो गाजर को गुजराती में बोलते हैं गाजर। और तीसरा है आलू, तो आलू को गुजराती में बोलते हैं बटाटा। फिर है मटर, मटर को गुजराती में बोलते हैं वटाणा। फिर है बंद गोभी, तो बंद गोभी को गुजराती में बोलते हैं कोबी। फिर है फूला फूल गोभी, तो फूल गोभी को गुजराती में बोलते हैं फुलेवर। लौकी, लौकी को गुजराती में बोलते हैं दूधी। बैंगन, बैंगन को गुजराती में बोलते हैं રીંગણ। भिंडी, भिंडी को गुजराती में बोलते हैं भिंडो। फिर है टमाटर, टमाटर को क्या बोलते हैं? टमेटो। मिर्च, मिर्च को मरचू। करेला, करेला को कारेलू। स्वाध्याय, प्रत्येक चित्र के पास उसका नाम कोष्टक में चुनकर लिखिए। अब नीचे आपको कोष्टक दिया है, उसमें से आपको ढूंढ ढूंढ के पिक्चर दिया है, तो पिक्चर के सामने आपको हिंदी में नाम लिखना है। तो देखो ये पर्पल कलर का है, तो उसको कौन क्या बोलते हैं, सब्जी का नाम क्या है अब आपको पता चलना चाहिए, तो उसको हिंदी में हम बैंगन बोलेंगे। फिर है हरा रंग का है जिसको हम करेला बोलेंगे। फिर है क्या है, आलू। फिर है भिंडी, फिर है फूलगोभी, फिर है मूली, फिर है लौकी और लास्ट में है मटर। आज का आपका होमवर्क है मेरा मित्र पाठ के शब्दार्थ और स्वाध्याय लिखना है और पाठ 6 के साग सब्जियों के नाम हिंदी और गुजराती में लिखना है।
Thank you. Bye bye. Have a nice day.